आप सभी का एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में स्वागत है। आज मैं आपको फाइव एस पद्धति के बारे में बताऊंगा। फाइव एस पद्धति एक जापानी पद्धति है जो कि अंग्रेजी के पांच अक्षर तथा जापानी भाषा के पांच अक्षर से मिलकर बनी है, जिनमें अंग्रेजी में पहले अक्षर का नाम सेटिन ऑर्डर सॉर्टिंग, दूसरा सेटिन ऑर्डर, तीसरा साइन, चौथा स्टैंडर्डाइजेशन और पांचवा सस्टेन है। ऐसे ही जापानी भाषा में पहला सेहरी, दूसरा सितोन, तीसरा साइसो, चौथा साइकेत्सु और पांचवा सुत्सुके है। इन पांचों एस का उपयोग सर्वप्रथम जापान में ही किया गया था, इसलिए फाइव एस पद्धति को जापान की देन माना जाता है और इस पद्धति के उपयोग से जापान के जो औद्योगिक विकास में एक अलग ही क्रांति आई थी, इसलिए जापान को इस पद्धति का जनक माना जाता है। यह पद्धति उद्योगों के विकास में अत्यधिक महत्वपूर्ण है, इसीलिए पूरे विश्व में इस पद्धति को औद्योगिक कारखानों में अपनाया जाता है। कई बार क्वेश्चंस भी पूछा जाता है कि फाइव एस पद्धति का जनक कौन सा देश है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि वो जापान देश है जहाँ इस पद्धति का जन्म हुआ। इस पद्धति का पहला एस है सॉर्ट, या जिसको जापानी भाषा में शहरी बोलते हैं। इसका मतलब यह है कि आपके कार्यस्थल पर जो आवश्यक या अनावश्यक वस्तुएं पड़ी हुई हैं उनको अलग अलग करना है और अनावश्यक वस्तुओं को कार्यस्थल से दूर कर देना है तथा आवश्यक वस्तुओं को ही कार्यस्थल पर रखना है और काम के लिए जितनी वस्तुएं आवश्यक हों उतनी ही मंगाएं, ज़्यादा वस्तुएं न मंगाई जाएं। दूसरे एस का मतलब सितोन है या जिसको हम सेटिंग ऑर्डर भी बोलते हैं, अर्थात आपने जिन वस्तुओं का छाँट छटाई की है उनको आपने एक व्यवस्थित ऑर्डर में रखना है ताकि आवश्यकता पड़ने पर बिना समय गंवाए वो आपको मिल सके। तीसरे एस का मतलब साइसो है, जिसको हम साइन भी बोलते हैं। इसका मतलब यह है कि अपने कार्यस्थल पर उपस्थित मशीनों की, उन टूल्स उपकरण की तथा कार्यस्थल की भी आपने नियमित रूप से साफ सफाई रखनी है तथा मशीनों और उपकरणों में आने वाली समस्याओं को भी आपने समाधान करना है। <clears throat> इसके अलावा चौथे एस का मतलब यह है कि आपने जो जो संस्थान को चलाने के लिए या किसी कार्यस्थल को चलाने के लिए आपको कुछ नियम बनाने हैं और उन नियमों का आपको पालन भी करना है। चौथे एस को जापानी भाषा में शित्सुके साइकेत्सु बोला गया है। इसका मतलब है मानकीकरण निर्धारण करना, अर्थात जो नियम किसी संस्थान को या कार्य को करने के लिए बनाए गए हैं उनका कड़ाई से पालन करना ताकि स्वच्छता और अनुशासन को बनाया जा सके और समय समय पर उसकी जाँच भी करना। पांचवा एस जो है वो सस्टेन कहलाता है, जिसको जापानी भाषा में सुत्सुके कहा जाता है। इसका अर्थ यह है कि कार्य योग्य समय और कार्यप्रणाली के अनुसार करना चाहिए। दूसरों के साथ भी बिना बताए उनकी भी काम में मदद करनी चाहिए और आत्म अनुशासन बनाए रखना चाहिए। नियमित समय समय पर जाँच करते रहना चाहिए और समय समय पर जो है खुद को तथा अपने साथी स्टाफ को भी प्रशिक्षित करते रहना चाहिए। तो जापानी भाषा के ये पाँच एस पद्धति थी, फाइव एस पद्धति थी। इसका जो है आजकल सभी कारखानों में उपयोग किया जाता है। अतः आप सभी को इसका पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी आप किसी कारखाने में जाएँगे तो वहाँ आपसे इसके बारे में ज़रूर पूछा जाएगा। फाइव एस पद्धति के कुछ लाभ भी हैं। पहला एस कि कार्य स्थल की गुणवत्ता बढ़ती है। दूसरा, उच्च उत्पादन क्षमता बढ़ती है। सभी कर्मचारी अनुशासित और प्रशिक्षित रहते हैं। दुर्घटना में कमी आती है। कम समय में ज़्यादा काम और उत्पादन की गुणवत्ता बढ़ती है। कार्यस्थल विभागों की स्वच्छता तथा कर्मचारी में उत्साह बढ़ता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करें, कमेंट भी ज़रूर करें यदि आपका कोई प्रश्न हो तो। और इसी प्रकार की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।